नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से अचानक दिशा और एसएसआर के नाम की चर्चा होनी शुरू हो गई है और पुरानी बातें भी खुलने लगी हैं। अभी चार पाँच दिन पहले डिप्टी सीएम साहब ने महाराष्ट्र विधानसभा में कहा था कि अगर किसी के पास में सबूत हो तो एसआईटी को सौंप दो, और चार दिन के बाद ही इतना बड़ा सबूत अपने आप बाहर आ गया है कि अगर ढंग से अभी भी जांच की जाए या इसी क्लू पर आगे बढ़ा जाए तो एसएसआर केस का सच एक हफ्ते में बाहर आ जाएगा। एसएसआर के समय पर इतनी सारी चीज़ें हुई कि प्रोफेशनल्स की तो बात छोड़ो, आम आदमी को भी साफ दिख रहा था कि एसएसआर की हत्या हुई है। लेकिन हत्या के अगले चार पाँच दिन में चीज़ें इतनी तेज़ी से कवर की गई कि जब तक मुद्दा किसी की समझ में आता तब तक बहुत सारे सबूत दबा दिए गए थे और गायब कर दिए गए थे। अब एसएसआर और दिशा केस की चर्चा होते ही कूपर अस्पताल के मॉर्चुरी का एक सर्वेंट सामने आया है और उन्होंने बहुत ही हैरान करने वाले खुलासे किए हैं। इनका नाम है रूप कुमार शाह। ये उस टीम का हिस्सा होते हैं जो टीम कूपर अस्पताल में पोस्टमार्टम करती है। इनको 28-30 सालों का अनुभव है। एएनआई से बात करते हुए रूप कुमार शाह ने कहा कि सुशांत ने आत्महत्या नहीं की थी, उनकी हत्या हुई थी। रूप कुमार ने उस दिन की घटना को सिलसिलेवार तरीके से पूरी डिटेल में बताया। रूप कुमार ने कहा कि मैं 14-15 जून को ड्यूटी पर था। उस समय एक वीआईपी बॉडी आई, इसलिए बहुत ज़्यादा पुलिस भी साथ में थी। उस एक्टर का नंबर 11-12 बजे आया। कपड़े खोलने के बाद हमने देखा कि बॉडी थोड़ी अलग दिख रही थी। रूप कुमार ने यह भी बताया कि जब भी कोई बॉडी आती है तो मैं एक दो लोगों के साथ में बॉडी के कपड़े उतारने का, डॉक्टर्स की हेल्प करने का और जब वो पोस्टमार्टम कर रहे होते हैं तो उन लोगों की मदद करने का काम करता हूं और हमें ही पोस्टमार्टम के समय साथ रहना होता है। जब मैंने उस एक्टर के कपड़े निकाले तो मुझे वो आत्महत्या वाली बॉडी नहीं लगी। इसके बाद मैं अपने सीनियर सर से बात करने गया। मैंने सर को बोला कि सर ये बॉडी एकदम अलग है, मुझे 28 साल का तजुर्बा है, 50-60 हज़ार बॉडीज़ का मैं पोस्टमार्टम करवा चुका हूँ। इसके बाद साहब ने मेरी बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, मुझे इग्नोर किया और कहा कि बाद में डिस्कस करते हैं, अभी तुम पोस्टमार्टम की तैयारी करो। रूप कुमार ने आगे बताया कि बॉडी को ऑब्जर्व करने के बाद मैंने देखा कि उनके गले पर जो निशान था वो वैसा निशान नहीं था जैसा आत्महत्या के समय गले पर बनता है। मैंने हजारों आत्महत्या के केस देखे हैं, पूरी ज़िंदगी मैंने ये काम किया है, तो मैं जानता हूं कि कौन सा निशान आत्महत्या का होता है और कौन सा अलग होता है। गर्दन का वो निशान ऐसा था जैसे किसी ने बराबर में बैठकर उसका गला घोटा हो। इसके अलावा फांसी पर लटकने से ऊपर की तरफ निशान होता है गर्दन में, जबकि वो गर्दन के बीचों बीच में था। हाथ, पैर, छाती और चेहरे पर चोट के निशान थे, जैसे किसी ने बहुत बुरी तरह से मारा हो। किस चीज़ से मारा था ये नहीं बता सकता, लेकिन वो चोट के निशान थे। इसके अलावा पैर में फ्रैक्चर जैसा भी था। रूप कुमार ने कहा कि मैंने अपने सर से पूरी बॉडी तसल्ली से देखने के बाद फिर से बात करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने मुझे चुप करा दिया।
इसके अलावा रूप कुमार ने कहा कि पोस्टमार्टम के दौरान हमेशा वीडियो रिकॉर्डिंग होती है, लेकिन मेरे सीनियर ने वीडियोग्राफी करने को मना कर दिया और कहा कि सिर्फ फोटो लो, वीडियोग्राफी नहीं करनी है। रूप कुमार ने यह भी कहा कि डॉक्टरों को किसी ने स्पेशल बोला था कि वीडियोग्राफी नहीं करनी है, सिर्फ फोटो लेने हैं। डॉक्टर्स की टीम को वीडियोग्राफी की इजाज़त नहीं थी तो हमने भी आदेश का पालन किया। रूप कुमार ने बताया कि रात में कभी भी पोस्टमार्टम नहीं होता है, लेकिन पुलिस के अधिकारियों ने कहा कि पोस्टमार्टम करके जल्द से जल्द बॉडी हमें वापस करो। इसके बाद हमने बॉडी की फोटो ली और रात में ही पोस्टमार्टम कर दिया। इसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो भी लिखना होता है वो डॉक्टर्स का काम होता है, उसमें हमारा कोई रोल नहीं होता। लेकिन मुझे बाद में मीडिया रिपोर्ट से पता चला कि पोस्टमार्टम में इसे सुसाइड बताया गया था, जबकि सुशांत की बॉडी को देखकर आम इंसान भी बता सकता था कि ये आत्महत्या का केस बिल्कुल नहीं है। रूप कुमार ने कहा कि सुशांत को इंसाफ मिलना चाहिए, वो सामान्य सुसाइड का केस नहीं था। इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी अगर मुझे पूछेगी, मुझे बुलाएगी तो मैं उन्हें ये सारी बातें बताने को तैयार हूँ और अपनी बातों को मैं साबित भी कर दूंगा। वैसे आपको बता दूं कि ये पहला मौका नहीं है जब किसी ने इस तरह का दावा किया हो। पोस्टमार्टम के लिए जब बॉडी को लेके जाया जाता है तो अस्पताल के ही वार्ड बॉय और मेल नर्स बॉडी को लेके जाते हैं। उसी स्टाफ में से पहले भी एक लड़के ने ऐसे ही बहुत दावे किए थे, लेकिन वो लड़का फिर कहाँ गायब हो गया उसका कुछ पता नहीं चला। उस लड़के ने अपने बयान में कहा था, सारे न्यूज़ चैनल पे वो बयान चला था, उसने कहा था कि ये आत्महत्या का केस नहीं है, ये हत्या हुई है और उस पर चोट के निशान थे, बहुत ज़्यादा गर्दन पे खरोंचने के निशान भी थे, लेकिन किसी ने भी उसका पता करने की कोशिश नहीं की। अब फिर से एक और गवाह सामने आता है जो एसएसआर की बॉडी का आई विटनेस है, जिसने खुद ने पूरी बॉडी अपनी आंखों से देखी है। रूप कुमार के ये बयान से सिर्फ एसएसआर की बॉडी पर चोट के निशान या मर्डर की बात ही साबित नहीं हो रही है, बल्कि इससे एक और बात पता चलती है, वो ये कि डॉक्टर्स की टीम को वीडियोग्राफी करने से मना किसने किया था, कौन लोग थे जिसने डॉक्टर को मना किया कि वीडियोग्राफी नहीं करनी है, सिर्फ फोटो लेने हैं। और पोस्टमार्टम के पहले और पोस्टमार्टम के बाद में किसको इतनी जल्दी थी कि बॉडी को वापस लेना है। कौन थे वो लोग जिन्होंने रात में पोस्टमार्टम करने को कहा और जल्द से जल्द बॉडी को वापस ले जाने की उन लोगों को बहुत ज़्यादा जल्दी थी। पोस्टमार्टम इतनी जल्दी मतलब किसको कराना था? ये आदेश पुलिस वाले दे रहे थे या पुलिस को भी ऊपर से इंस्ट्रक्शंस मिल रहे थे? सारा केस ओपन होने में चार दिन का समय नहीं लगेगा। अगर डिप्टी सीएम साहब रूप कुमार के बयान के आधार पर आज भी डॉक्टर्स की उस टीम से पूछताछ कर ले जिसने पोस्टमार्टम किया था। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स हैं जो 14-15 जून 2020 को सस्पिशियस थे।
जब एसएसआर की बॉडी अस्पताल के मॉर्चुरी में रखी थी, उस समय रिया चक्रवर्ती को बॉडी के पास जाने की इजाज़त देने वाला डॉक्टर या पुलिस अधिकारी कौन था? उसे उठाकर पूछताछ करनी चाहिए, क्योंकि एक तरफ तो उस व्यक्ति ने रिया को एसएसआर की बॉडी के पास जाने की इजाज़त दी, जबकि दूसरी तरफ एसएसआर की फैमिली को ही मॉर्चुरी में जाने से मना कर दिया था। मतलब सी ग्रेड एक्ट्रेस की औकात एसएसआर के परिवार से ज़्यादा थी। पोस्टमार्टम के बाद के हालात भी बहुत तेज़ी से बदले गए और पावरफुल लोगों द्वारा कंट्रोल किए गए। पोस्टमार्टम के बाद अंतिम संस्कार भी बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में किया गया। ये सारी चीज़ें किसके इशारे पर हो रही थी? ये सारी चीज़ें किसके इशारे पर हो रही थी? एक मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति को भी पता है कि जब कहीं कोई सस्पिशियस डेथ होती है तो उस क्राइम सीन को पुलिस द्वारा सील किया जाता है, लेकिन जिस रूम में एसएसआर की बॉडी मिली उस रूम को सील करने की जगह खुला छोड़कर उसे आने जाने वालों के लिए पिकनिक स्पॉट बना दिया, ताकि बाद में वहां फॉरेंसिक जांच की जाए तो कोई सबूत ना मिले। ये लापरवाही थी तो क्या उन ऑफिसर्स पर एक्शन नहीं लिया जाना चाहिए जिन्होंने इतनी बड़ी लापरवाही की, वो भी इतने बड़े केस में? और लापरवाही नहीं थी तो किसके इशारे पर क्राइम सीन से सारे सबूतों को मिटाया गया? इस केस में इतनी खामियां होने के बावजूद आज भी इतने ज़्यादा चांसेज हैं कि अभी भी अगर ईमानदारी से जांच की जाए और पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर्स के साथ में उस समय इन्वेस्टिगेशन करने वाले पुलिस अधिकारियों से पूछताछ की जाए तो सच बाहर आने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और एक सच ये भी है कि पुलिस वालों को जो व्यक्ति इंस्ट्रक्शंस दे रहा था वो इंसान असली बड़ी मछली का सबसे खास आदमी है। सीबीआई की टीम ढाई साल से पता नहीं कौन से ग्रह पर जाकर जांच कर रही है कि अब तक उसका अता पता चल ही नहीं पा रहा है। जबकि एसएसआर केस में भले ही बहुत बड़े लोग इन्वॉल्व हो, इसे कितनी भी चालाकी से अंजाम दिया गया हो, लेकिन फिर भी इसमें सच पता करने के ढेरों तरीके हैं। लेकिन सीबीआई ढाई साल से चुप क्यों बैठी है, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। पोस्टमार्टम करने वाली टीम मेंबर के इन दावों को आप कैसे देखते हैं? आप भी अपनी राय देना। क्या अब इस केस में कुछ पॉजिटिव होने वाला है या अभी भी राजनीतिक हथकंडे अपनाए जा रहे हैं? अभी इस video में इतना ही। जल्दी मिलता हूं अगली video में। जय हिंद, जय राम जी की।